Hello प्यारे बच्चों बच्चे कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड की सब्जेक्ट मैथ की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे। बच्चों, आपकी जो ये वर्कशीट है ये वीक नंबर वन के लिए है। आज की इस वर्कशीट में हम टॉपिक पढ़ेंगे what is long and what is round. तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चे शुरू करते हैं। Look at the given table and write R in your notebook for round objects and L for long objects. अब आप इस टेबल में देखिए और जो वस्तुएं राउंड हैं, गोल हैं, उनके लिए आर लिखिए और जो लॉन्ग है, it means लंबी है, उनके लिए एल लिखिए। तो देखिए वस्तुएं कौन कौन सी है। यहाँ पर है नेम ऑफ ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है? पेन। पिक्चर है पेन की यहाँ पर, तो पेन कैसा है? लॉन्ग है, तो एल लिखेंगे। नेक्स्ट है टमाटो। जो टमाटो है वो कैसा है? राउंड है, तो राउंड के लिए आर लिखेंगे। नेक्स्ट है एरो, जिसे हम तीर कहते हैं, ये तीर की पिक्चर है, तो जो एरो है वो कैसा है? लॉन्ग है, तो एल लिखेंगे। नेक्स्ट है सन। सन की कैसी है शेप? गोल है, it means round है, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? R. Now question is look at the given table. अब आपको दी गई टेबल में देखना है and write the name of long object in your notebook. इनमें से आपको केवल जो लॉन्ग ऑब्जेक्ट हैं, लंबे ऑब्जेक्ट हैं, उनको लिखना है। तो इनमें पेंसिल कैसी है? पेंसिल जो ऑब्जेक्ट है वो लॉन्ग है, तो यहाँ पर निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है स्टार। स्टार जो है वो राउंड है, तो इसे नहीं लिखेंगे। नेक्स्ट है रूलर। रूलर कैसा है? रूलर भी लॉन्ग है, तो इसलिए इस पर निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है कॉइन। यहाँ पर आप देख रहे हैं जो सिक्का है, सिक्के की कैसी शेप है? सिक्का राउंड है, इसलिए इसे नहीं लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है look at the given objects. अब यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं, उन्हें देखिए and match the following table, और टेबल में मिलान करिए। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, बॉटल है, ब्रशेज हैं एंड बटन्स हैं। तो यहाँ पर राउंड ऑब्जेक्ट कितने हैं? फोर हैं, आप यहाँ देख सकते हैं, तो फोर पे हम मिलान करेंगे। नेक्स्ट है लॉन्ग ऑब्जेक्ट। लॉन्ग ऑब्जेक्ट कितने हैं? थ्री हैं। राउंड एंड लॉन्ग ऑब्जेक्ट कितने हैं? तो यहाँ ये राउंड भी है और लॉन्ग भी है, तो वन है। क्वेश्चन है complete the following figures in your notebook. अब यहाँ पर टू फिगर्स दी गई हैं, आपको ये फिगर कंप्लीट करनी है और ये वाली भी फिगर कंप्लीट करनी है। तो बच्चों आप इन फिगर्स को स्वयं कंप्लीट करेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.